नमस्कार, आप देख रहे हैं तरंग 24 न्यूज़। मैं रवि कुमार पांडे आप लोगों को लेके आया हूँ एक खास शख्स से मिलवाने, जो आप लोगों को बता दूँ कि हमारे साथ हैं कैट के व्यवसायिक संघ के जिला अध्यक्ष, जिनका नाम है श्री कमल कामदार जी, जो हमारे साथ हैं। आप लोगों को रूबरू करवाऊंगा इनसे और कुछ खास इनसे बातें करेंगे शिक्षा के बारे में कि शिक्षा जो है सीधी ज़िले में अपने को नहीं बल्कि पूरे मध्य प्रदेश में जो है तो हमारे सीएम जो हैं, हमारे सीधी सीधी के नहीं बल्कि पूरे स्टेट के जो सीएम हैं, उनसे मैं कह सकता हूं इस बात का कि आजकल जो है तो शिक्षा के क्षेत्र में सभी स्कूल या कॉलेज के बच्चों का जो है तो प्रमोशन किया जा रहा है। ऐसे ही जैसे कि हम कह सकते हैं कि हम लोगों का जो है बोर्ड एग्जाम हुआ करता था, लेकिन आज यहाँ पे देखने को मिल रहा है कि जो शिक्षक हैं तो वो सिर्फ एक प्रमोशन किए जा रहा है। जैसे हम कह सकते हैं कि आठवीं से लेके बारहवीं तक भी टोटल प्रमोशन ही चल रहा है उनके उस इसी चीज़ पे जो है तो हम बात करने के लिए सर के साथ हैं। बहुत बहुत धन्यवाद है सर आपका हमारे चैनल पे।
नमस्कार भैया, धन्यवाद।
और मैं इस बात को जानना चाहूँगा आपसे कि शिक्षा के बारे में आपकी क्या सोच है। आपके भी बच्चे हैं और लगभग हर घर में एक दो बच्चे पढ़ने वाले रहते ही हैं, तो इस पे आप क्या कहेंगे?
शिक्षा की स्तर तो दो तीन चार सालों में बहुत ज़्यादा गिरा हुआ है।
जी।
बच्चों की पूरी फीस अभिभावकों को भरनी पड़ रही है और शिक्षा के नाम से कुछ नहीं हो रहा और घर बैठे उनको परीक्षाएं दिलवा रहे हैं, जनरल प्रमोशन दिया जा रहा है।
जी।
इसमें क्या होगा? बच्चों का भविष्य ख़त्म कर रहे हैं आप।
जी।
बच्चों का भविष्य ख़त्म होगा। आप चाहते हो कि आप बच्चे नौकरी न मांगें, अनपढ़ हों और वो ना घर के रहेंगे ना घाट के रहेंगे, क्योंकि ना वो पढ़ पाएंगे और ना कोई काम करने के लिए बाहर जा पाएंगे।
जी।
आपकी सोच शिक्षा के प्रति कैसी है ये समझ में नहीं आ रहा है। आप बच्चों का भविष्य खराब कर रहे हैं। जब आपकी रैलियों और आपके कार्यक्रमों, आपके आयोजनों पर कोई प्रतिबंधित नहीं है तो स्कूल में भी आप 50 परसेंट की संख्या के साथ स्कूल चालू किए जा सकते हैं, उनकी परीक्षाएं दिलाई जा सकती हैं। बच्चों का भविष्य ना खराब करे, शासन से यही हमारी गुंजाइश है।
जी जी। तो ये आप ये बताइए कि पहले जो था एक स्कूल टाइम, जब कह सकते हैं कि हमारे जो है सीधी ज़िले के बच्चों का जो है विकास रुकता हुआ नहीं दिखाई दे रहा था, लेकिन आज ये खासकर देखने को मिल रहा है कि कोई भी हो, पूरे मध्य प्रदेश में देखने को मिल रहा है कि जीरो से लेके आठवीं तक का ऐसे ही प्रमोशन किया जाता है, कोई भी बच्चा फेल नहीं होता। और पहले क्या था कि मान लीजिए पांचवी तक था या फिर आठवीं तक, ये दो जो बोर्ड एग्जाम थे इनको रद्द कर दिया गया, इसके बारे में आप क्या कहेंगे?
ये बहुत दुर्भाग्यपूर्ण बात है कि बच्चों की जो परीक्षाएं हैं वो नहीं ली जा रही हैं, जनरल प्रमोशन किया जा रहा है। इसमें बच्चे क्या सीखेंगे? घर में बैठ के उनको परीक्षा देना है, कॉपी किताब साथ रख रहे हैं, पढ़ने की उनको ज़रूरत ही नहीं है। बच्चों का भविष्य अंधकार में होगा। शासन को चाहिए कि परीक्षाएं चालू करें और बच्चों को 50 परसेंट उसके साथ क्लास में अगर सौ बच्चों की जगह है तो पचास बच्चों को आप बैठा के उनकी शिक्षा चालू रखें, बच्चों का भविष्य खराब ना करें। अभिभावक पूरी उसका पेमेंट दे रहा है, स्कूल की पूरी फीस दे रहा है, तो परीक्षाएँ भी होनी चाहिए और स्कूल भी चालू होनी चाहिए।
बिल्कुल।
सुरक्षा अपने हाथ में है, सुरक्षा ज़रूरी है।
जी।
कोरोना है, सही बात है, पर उसको सुरक्षा जैसी जितनी ज़्यादा से ज़्यादा सुरक्षा हो जाए, वो सुरक्षा के साथ स्कूल कॉलेज चालू किए जाएं।
जी। आपका कहने के तात्पर्य ये चीज़ है कि जैसे मान लीजिए सौ बच्चे हैं स्कूल में, सौ बच्चे अगर स्कूल में हैं तो अलग अलग शिफ्ट में दिया जा सकता है। जैसे कि ये कहा जा रहा है कि भाई छः सब्जेक्ट होता है तो हम ये कह सकते हैं कि सुबह की छः या सात बजे से क्लास चल सकती है ग्यारह बजे तक, ग्यारह के बाद फिर से एक, या फिर मान लीजिए हम एक बजे से चला लेते हैं तो चार से पाँच बजे तक, दो शिफ्ट में बच्चों को पढ़ाया जा सकता है और इसमें जो है तो कोरोना के चांसेस भी नहीं होंगे और कह सकते हैं अपने देश का विकास भी नहीं रुकेगा। तो मैं आपसे इस बात से एग्री करता हूं, लेकिन अब मैं ये जानना चाहूँगा कि जो ये आठवीं तक के बच्चों का प्रमोशन हो रहा था और फिर इसके बाद जो नाइन्थ क्लास में जब बच्चे पहुंचते हैं तो उनके पास कुछ बचता नहीं, क्योंकि उन्हें हिंदी में क ख ग का कुछ भी मा, मात्रा पाई तक उन्हें नहीं पता होता। तो क्या कहेंगे हमारा जो ये मुख्यमंत्री है हमारे जो प्रदेश के, या हम कह सकते हैं कि प्रधानमंत्री जो हमारे देश के, तो ये क्यों ऐसा कर रहे हैं, आपको क्या लगता है इसके बारे में?
उनकी समझ समझ में नहीं आ रही है, वो बच्चों के भविष्य के साथ खिलवाड़ क्यों कर रहे हैं। भविष्य, बच्चों के भविष्य के साथ उनको खिलवाड़ नहीं करना चाहिए। परीक्षाएं दिलवानी चाहिए एक से आठ तक की, क्या मतलब या कॉलेज की हो चाहे छोटे बच्चों की हो, सबकी पचास परसेंट से अगर क्लास चालू की जाएगी तो बच्चे कम क्लास में कम बच्चे बैठेंगे तो पढ़ाई में भी ज़्यादा ध्यान लगेगा उनका और भीड़ भी कम रहेगी, कोरोना से ही बचेंगे और उनकी शिक्षा बहुत अच्छी होगी।
बिल्कुल।
स्कूल नहीं बंद करने चाहिए किसी भी कीमत पे। हर चीज़ जब आप चालू कर रहे हो तो स्कूल पर प्रतिबंध क्यों?
बिल्कुल, हम आपकी बात से बात से जो है तो एग्री करते हैं। मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा कि अभी जो है तो सर के घर में कुछ दिन पहले कोरोना पॉजिटिव पाए गए थे, मतलब कह सकते हैं कि इनको लगा था, ऐसे कुछ लक्षण पाए गए थे। जब उनकी जांच हुई आपके बच्चे का तो जो है तो उनको जो है निगेटिव पाया गया। तो कोरोना का जब आपने नाम सुना था, क्योंकि देखा जा रहा है कि वैश्विक बीमारी जो है कोरोना, तो आपके घर में जब कोरोना हुआ तो आपको क्या फीलिंग आई, कैसा लग रहा था उस टाइम आपको?
पिछले साल मेरे भाई और भतीजे और मेरी भयाहू को, तीनों को कोरोना हुआ था, पर तीनों में कोई लक्षण नहीं थे, तो इसलिए मुझे कोरोना पे विश्वास नहीं होता था कि कोरोना होता है।
जी। जी।
ये लगता था कि ये साधारण बात है। इस साल मेरे बेटे को पूरे लक्षण के साथ कोरोना, मुझे तो लगता है कोरोना ही था।
जी।
और मैंने यहाँ जांच कराई, उसमें निगेटिव रिपोर्ट निकली। मैंने उसका सिटी स्कैन कराया, जिसमें उसे कोरोना के लक्षण देखे। मैंने उसकी पूरी दवाई कराई। मेरा बच्चा अब स्वस्थ है, पर कोरोना बहुत ख़तरनाक चीज़ है।
जी।
देश की जो मरीज़ अस्पताल में पहुंच जाता है उसकी क्या हालत होती है ये वही जान सकता है। और इसको सरकार को चाहिए कि जहां कोरोना के मरीज़ भर्ती हों वहां सीसीटीवी कैमरे से बाहर पब्लिक जो है उसके परिवार है वो अपने परिवार को देख सके, इसकी सुविधा ज़रूर कर दे, क्योंकि लोग गलत उसका अर्थ निकाल रहे हैं कि भाई अंदर क्या हो रहा है, वो अपने परिवार को देखना चाहते हैं, फिर बॉडी भी नहीं मिलती बेचारे, इसलिए वो तड़पते हैं।
जी। क्या हो रहा है। बिल्कुल।
सीसीटीवी कैमरे लगे रहेंगे तो वो अपने परिवार का इलाज देख सकेंगे और उनको मन में तसल्ली रहेगी।
बिल्कुल बिल्कुल, इस बात से हम बिल्कुल एग्री करते हैं और कह सकते हैं इस बात को कि आपने बड़ी अच्छी बात कही कि क्योंकि जो लोग हैं इस बात पे बिल्कुल विश्वास नहीं करते कि सामने वालों को जो है कोरोना हो गया है। क्योंकि देखिए ऐसा होता है, आप लोगों को भी ये चीज़ पता है कि जनता इस बात को बिल्कुल नहीं मानती, कहती है कि कोरोना कहाँ है। इस बात से जो है तो जनता काफ़ी नाराज है। इसी चीज़ को लेकर जो है तो कुछ लोग मास्क भी नहीं लगाते, क्योंकि बोलते हैं कि हमको तो बिल्कुल देखने को नहीं मिल रहा है, हमारे कोई परिवार के, हमारे कोई कह सकते हैं कि रिश्तेदार भी में से किस कोई भी ऐसा शख्स नहीं है जो कि खत्म हो रहा, तो हम विश्वास क्यों करें कि कोरोना है। और यही बात जो है तो लोगों को तभी समझ में आएगी। जैसे मान लीजिए कि हम ये भी चीज़ कह सकते हैं कि अगर किसी शख्स को जो है कोरोना हो गया है, उसका रिलेटिव अगर कोई उसके साथ है तो वो जरूर देखना चाहेगा इस बात को कि अगर मेरा बेटा अंदर है या मेरा भाई अंदर है तो क्या बीत रहे उस पर, क्या है। ये चीज़ होता है कि उसे छूने भी नहीं दिया जाता बाद में, जैसे कि अभी आपने कहा कि बॉडी जो है वो भी टच नहीं करने को मिलती, बल्कि गायब भी कर दी जाती है। तो ये भी बहुत अच्छा आपने पॉइंट कहा कि एक सीसीटीवी कैमरा जो है वहां पे बिल्कुल लगा रहना चाहिए और सभी जो है जो बिल्कुल बिल्कुल, तो यही हम चीज़ से आपसे बिल्कुल एग्री करते हो।
अपने परिजन को देख सके।
आप ये बताइए कि इसका जिम्मेदार किसको समझते हैं कि मतलब ये चीज़ जो होनी चाहिए क्यों नहीं है, क्या कहेंगे इसके बारे में आप?
इसके लिए प्रधानमंत्री जी को गाइडलाइन चालू करनी चाहिए कि हर अस्पताल में इसकी सुविधा होनी चाहिए कि सीसीटीवी कैमरा लगा रहे, बाहर टीवी लगी रहे तो अपने वो परिवार को देख सके और मोबाइल से अपनी बात कर सके और अपनी स्थिति बता सके। हम भी देख सके कि कौन सा डॉक्टर उसका इलाज कर रहा, क्या इलाज कर रहा, हमसे जो इंजेक्शन के पैसे लिए जा रहे हैं, हमसे जो दवाई के पैसे लिए जा रहे हैं, वो हमारे मरीज पर लग रहा है कि नहीं लग रहा है, वो मुझे देखना है।
नहीं लग रहा। बिल्कुल।
मेरा परिवार उसकी अंदर क्या स्थिति है वो मुझे मतलब सामने वाले को देखना बहुत ज़रूरी होता है। इसलिए सरकार को चाहिए इसको पारदर्शी बनाए।
जी जी। तो आप ये बताइए कि आपने जब अपने बच्चे का जब एडमिट एडमिट करवाया, कौन से हॉस्पिटल में आप लेके गए?
मैं एडमिट नहीं कराया था।
जी।
मैंने जब कोरोना का लक्षण देखा तो उसे अपने अलग कमरे में शिफ्ट किया, घर में रखे और उसका मैंने संपूर्ण पूरा इलाज घर से ही किया।
अच्छा, घर में ही रखे आप? जी, घर में ही आराम हो गया।
हाँ, घर में ही आराम हुआ। मैं रीवा ले गया था, उसको दिखाया था डॉक्टर को और वहाँ से दवाइयाँ लेके घर में ही पूरा इलाज कराया।
जी। तो अगर कोरोना के लक्षण आपको दिख रहे थे तो आप हॉस्पिटल क्यों नहीं लेके गए?
हॉस्पिटल में मुझे विश्वास नहीं है।
ऐसा क्यों है कि आपको विश्वास हॉस्पिटल पे नहीं है?
भाई, मेरे बेटे के साथ कौन सी दवाई चल रही, क्या हो रहा है, मुझे कुछ नहीं पता। और मैं अपने घर यहाँ दवाइयाँ लेके अपने घर में उसका इलाज कर रहा था, हर घड़ी पर उसकी नज़र रख रहा था, पूरा घर उसके साथ था, तो उसका मनोबल बढ़ा हुआ था।
बिल्कुल।
मनोबल इस बड़ी कोरोना के मरीज को मनोबल नहीं टूटना चाहिए।
जी जी।
मनोबल उसका टूटा तो वो अंदर से कमज़ोर हो जाएगा, वो टूट जाएगा।
टूट जाएगा, टूट जाएगा, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
तो इसलिए उसका मनोबल नहीं तोड़ना चाहिए। और ये अगर सीसीटीवी लग जाएगी तो हर मरीज अस्पताल जाने से नहीं डरेगा।
जी जी। तो आपका कहना बिल्कुल सही पॉइंट है, मैं इस इस चीज़ से एग्री करता हूँ। और ख़ासकर आपने जो ये पॉइंट कहा है कि हमारे जो मरीज़ होते हैं उनको जब ये पता होता है कि मेरे यहाँ पे पापा मम्मी या कोई भी यहाँ पे उपलब्ध नहीं है, उनका कैसा ट्रीटमेंट चल रहा है, क्या उन्हें इंजेक्शन लग रही है या नहीं लग रही, क्या हमारे जो पैसे लग रहे हैं उसके ऊपर से मरीज़ के ऊपर, तो क्या उसको ट्रीटमेंट मिल भी रहा है या नहीं मिल रहा है। अगर ये सभी चीज़ों का जो है हम देख सकें, अपने बच्चे को देख सकें, भाई परिवार को देख सकें, इससे अच्छा कोई मेरे लिए बात ही नहीं होगी। हम कह सकते हैं इस बात से कि लगभग पूरी जनता अगर खुश हो जाएगी इस बात से अगर सीसीटीवी कैमरा उपलब्ध हो और मरीज को कोई देख सके। धन्यवाद। अभी तक आप देख रहे थे तरंग 24 न्यूज़।
एक लास्ट में वो देंगे।
जी, आप क्या संदेश देना चाहेंगे?
एक संदेश मैं अपने सभी भारतवासियों को ये देना चाहता हूँ, मास्क ज़रूर पहने, मास्क ज़रूर पहने।
जी।
मास्क कफन से छोटा है पर आपकी हिफाजत बहुत करता है, इसलिए मास्क को न छोड़ें, मास्क को अपने जीवन का अंग बना लें।
जी। जी जी।
जैसे आप चार वस्त्र और पहनते तो एक पांचवा वस्त्र मास्क को बना लें।
पहन के रखें, बिल्कुल। आपने बहुत बहुत बड़ी बात कही कि वस्त्र आप नीचे से लेकर ऊपर तक पहनते हैं, वस्त्र की आपके बॉडी में कमी नहीं होती, लेकिन एक, एक छोटा सा वस्त्र जो आपको कवर करता है और आपकी पूरी ज़िंदगी को जो है तो बचाता है। तो आपका संदेश जो है बहुत बड़ा संदेश है कि आप जो है अपनी ज़िंदगी का अगर सुरक्षित रखना चाहते हैं अपनी लाइफ को, तो मास्क जरूर लगाएं, हाथों को सैनिटाइजर करें, घर से अगर बाहर निकल रहे हैं तो डिस्टेंस जरूर बना के रखें। धन्यवाद। अभी तक आप देख रहे थे तरंग 24 न्यूज़। मैं रवि कुमार पांडे, कैमरामैन राकेश वर्मा के साथ। नमस्कार।